हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो स्वागत है आपका Crispy Bollywood की क्रिस्पी खबरों में, जहां पर 2023 बॉलीवुड के लिए काफी सरप्राइजेस से भरा रहा, वहीं पे बॉलीवुड के किंग खान शाहरुख खान के लिए भी बहुत सारे सरप्राइजेस आए। चार साल शांत रहने के बाद शाहरुख खान ने 2023 की शुरुआत ब्लॉकबस्टर movie पठान से करी और पठान बॉक्स ऑफिस पर सबसे ज्यादा कमाई करने वाली movie बन गई। शाहरुख खान यहीं पे नहीं रुके, अब शाहरुख खान अपनी दो मूवीज के साथ ईयर एंड में भी धमाका करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। मुझे तो ऐसा लगता है दोस्तों कि 2023 आया ही शाहरुख खान के लिए है। पठान के इतने बड़े सक्सेस के बाद किंग खान की आने वाली movie रिलीज से पहले ही सुर्खियों में आ गई है। वो कैसे? तो मैं हूं ना दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि movie ने आने से पहले ही ऐसा क्या कर दिया कि वो सुर्खियों की वजह बन गई। rajkumar hirani के साथ शाहरुख खान का ये कोलैब क्या रंग लेके आने वाला है, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन सुर्खियों की वजह ये नहीं है, सुर्खियों की वजह तो कुछ और ही है। भाई, किंग खान की movie Dunki के ओटीटी राइट्स 155 करोड़ में ऑलरेडी बिक गए हैं। जी हाँ, सही सुना आपने। जियो सिनेमा यानी मुकेश अंबानी ने Dunki के ओटीटी राइट्स 155 करोड़ में खरीद लिए हैं और ये अब तक का सबसे बड़ा सौदा हुआ है। बस अब मोटा भाई जियो सिनेमा में सब्सक्रिप्शन ना लगा दे तो स्वाद ही आ जाएगा। और आपको ये भी बता दें कि rajkumar hirani पूरे पांच साल के बाद Dunki से एज अ डायरेक्टर कमबैक करने वाले हैं। फिल्म में लीड रोल पर हैं शाहरुख खान और तापसी पन्नू। रिपोर्ट्स की माने तो फिल्म अप्रवासियों के ऊपर बेस है, जिसमें विदेशी देश में प्रवेश करने के लिए वो पिछले दरवाजे का यूज करते हैं। कहानी उसी के आसपास और इर्द गिर्द घूमती नजर आएगी। लेकिन बॉलीवुड के दो बहुत बड़े आइकन्स rajkumar hirani और जब शाहरुख खान का ये कोलैब बाहर आने वाला है तो ये ग्लोबली बहुत बड़ा चेंजेस ला सकता है। अब ये देखना है कि 2023 के स्टार्टिंग में बॉलीवुड ने और फैंस ने जैसे शाहरुख खान का welcome किया था, तो ईयर एंड में भी शाहरुख खान को वैसा मिलता है या नहीं मिलता है। अभी तक तो मुझे शाहरुख खान के सितारे चमकते नजर आ रहे हैं। जैसा प्रीव्यू रिलीज होते ही शाहरुख खान को रिस्पॉन्स मिला है, वैसा ही चलता रहा तो ये साल शाहरुख का ही है भाई, जिसका रिजल्ट अभी से दिख रहा है, क्योंकि ये अब तक का सबसे बड़ा पोस्ट थिएटिकल सौदा हुआ है, 155 करोड़। भाई ये कभी हुआ ही नहीं था। और अब ये देखना है कि शाहरुख खान की movie Dunki, जो कि दिसंबर में रिलीज होने वाली है, वो क्या धमाका मचाती है। मुझे तो बेसब्री से movie का इंतजार है। आप लोगों को क्या लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।